हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome back to the channel once again. Hopefully आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। सो, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ अपने नए घर के कुछ ग्लिम्पसेस शेयर करे थे। तो यहाँ पर नवरात्रि का सेकंड डे था जिस दिन हमको अपने घर की कीज़ मिली थी। आज के इस व्लॉग में शेयर करूँगी कि इस घर की जो जर्नी थी वो कैसे शुरू हुई, कैसे हमने देखना घर शुरू किया। और ये है मेन जो एरिया है हमारे घर का वो, यानी कि एंट्री। सो, चलिए व्लॉग को स्टार्ट करती हूँ मैं अब। सो, जो हम लोगों की घर देखने की जर्नी थी वो पाँच छः महीने पहले स्टार्ट हो गई थी। तो हम लोगों ने अलग अलग सोसाइटीज़ में जाके अपनी रिक्वायरमेंट और बजट के हिसाब से घर देखना स्टार्ट किया था। एंड फाइनली ये जो सोसाइटी मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर हमको एक घर पसंद आ गया था। एंड ये जो वीडियो है ये रिसेंट की नहीं है, क्योंकि हमने अपनी जो सर्च है वो पाँच छः महीने पहले स्टार्ट कर दी थी। तो जभी से मैंने छोटी छोटी सी रिकॉर्डिंग बनाना स्टार्ट कर दी थी आप सभी लोगों के लिए, ताकि मेरे को व्लॉग बनाने में भी ईजी हो जाएगा। So one more time I am showing you the front view of my house. So this is the front view. एक साइड गैराज है और एक साइड मेन एंट्री और एग्जिट है। वैसे तो गैराज से भी एंट्री एग्जिट कर सकते हैं। और अब आप सब लोगों को क्विकली Empty house टूर करा देती हूँ। तो हम लोगों की सर्च तो पाँच छः महीने पहले स्टार्ट हो गई थी, बहुत सारे हमने घर देखे भी थे और आज हम अपने इसी घर पर आए हैं जो हमने सेलेक्ट किया है। एंड स्नो बहुत ज़्यादा हो रही है बट स्टिल हमको आज यहाँ आना भी था, तो मैं आज आपको अपने घर का टूर करा देती हूँ। सो मेन गेट से जब एंट्री करते हैं तो राइट हैंड साइड सबसे पहले पड़ता है स्टडी रूम। ये इस तरीके का है, इस पर कारपेट है एंड इसमें कोई भी क्लोजेट नहीं है। विंडो है जिसमें कि अच्छी खासी सनलाइट आती है। स्टडी रूम से ही लगा हुआ यहाँ पर इस तरीके का ये टॉयलेट है जिसमें कि बाथरूम नहीं है। एंड राइट हैंड साइड थोड़ा सा आगे जाते हैं तो किचन है और किचन से ही लगी हुई पेंट्री है। पेंट्री में अभी आगे वीडियो में आपको डेफिनेटली दिखाऊंगी। और किचन के सामने ही हमारा आ जाता है लिविंग रूम और किचन के साइड में ही थोड़ा सा एक इन लोगों ने नोक एरिया भी दिया है, वो भी मैं अभी आपको दिखाती हूँ। आज स्नो है तो बाहर का आपको नहीं दिखा पाऊँगी। तो ये है हमारा लिविंग रूम। लिविंग रूम से यहाँ पे जो स्टेयर्स जाती हैं उसके ऊपर बेडरूम से और लॉफ्ट है। तो मैं पहले आपको ऊपर का दिखाती हूँ, उसके बाद जो नीचे का थोड़ा बहुत रह जाएगा वो भी दिखाऊंगी। एंड लिविंग रूम में आपको यहाँ पर फायर प्लेस भी दिख रहा होगा और फायर प्लेस से लगी हुई बहुत बड़ी सी विंडो है जिससे आराम से अच्छी खासी धूप आ जाती है। और अब मैं जा रही हूँ नीचे वाला पूरा एरिया आपको दिखाने के बाद ऊपर, और ऊपर जाते ही जो सबसे पहले आता है वो आता है हमारा लॉफ्ट इस साइड, यानी कि राइट हैंड साइड। इसमें भी आप देख रहे हैं अच्छी खासी धूप आ रही है, क्यों तो बहुत अच्छी खासी बड़ी बड़ी विंडोज़ दी हुई हैं तो धूप अच्छी खासी आ जाती है। तो लॉफ्ट में स्पेस भी काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे एक छोटा सा स्पेस दिया हुआ है लॉफ्ट में जहाँ पे आप टीवी या कुछ भी लगा सकते हैं। लॉफ्ट के अगर हम लेफ़्ट हैंड साइड जाते हैं तो यहाँ पर आ जाता है मास्टर बेडरूम और मास्टर बेडरूम से ही लगा हुआ यहाँ पर अटैच लेट बाथ है। तो सबसे पहले आता है यहाँ पर बाथ टब। बाथ टब के बाद यहाँ पर आता है स्टैंडिंग शावर। अभी काम चल रहा है इसलिए आपको पूरा कंप्लीट नहीं दिख रहा। उसके बाद टॉयलेट एंड then उसके बाद क्लोजेट आता है in which you can organise your clothes and other stuff as well. तो इस तरीके का मास्टर बेडरूम का बाथरूम है। यहाँ पे दो सिंक हैं, बाकी कुछ ऑर्गेनाइज करने के लिए ड्रॉर्स भी दी हुई हैं। तो ये हो गया मास्टर बेडरूम। तो अभी ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये उस दिन बनाई है जब ये घर कंस्ट्रक्शन मोड पे था और लेकिन अब ये पूरी तरह से फर्निश्ड हो गया है। तो अब जब आपको नेक्स्ट वीडियो कभी आगे मिलेगी तो वो मिलेगी जब ये पूरी तरीके से आपको फर्निश मिलेगा। मास्टर बेडरूम से जब हम लॉफ्ट की तरफ आते हैं तो जो दूसरी साइड पड़ती है उसमें दो बेडरूम्स और हैं, दोनों बेडरूम बच्चों के हैं। तो ये वाला जो बेडरूम है ये राइट हैंड साइड है और इसमें इस तरीके से क्लोजेट दी गई है एंड इसी तरीके से सेम बेडरूम अपोजिट साइड है जिसमें कि क्लोजेट दी गई है। तो दोनों ही बेडरूम्स में बच्चों के बेडरूम में क्लोजेट दी है और इनके जो बाथरूम्स हैं वो कॉमन दिए हैं सेंटर में, इनके रूम्स में अटैच बाथरूम्स नहीं दिए हैं। तो ये एक रूम है, इसके ही जैसा मैंने मैंने आपको जो दूसरी साइड है वहाँ पे दूसरा रूम दिखाया है। तो टोटल ऊपर की साइड तीन बेडरूम्स हैं, एक लॉफ्ट है, एक मास्टर बेडरूम से लगा हुआ अटैच लेट बाथ है और एक कॉमन है जिसको कि बच्चे यूज़ करेंगे। अगेन बच्चों के रूम से जब बाहर निकलते हैं तो इस तरीके से स्टेयर्स आ जाती हैं और मैं आपको ऊपर से भी दिखाती हूँ। ऊपर से देखने से लिविंग रूम कुछ ऐसा लगता है। और हाँ, जो मास्टर बेडरूम है ना उसके सामने एक स्पेस है जहाँ पे कि वॉशर और ड्रायर की स्पेस है। तो अभी मैंने वो दिखाया नहीं है क्योंकि हमने वॉशर ड्रायर अभी जब मैंने ये वीडियो बनाई थी तब लिया नहीं था, लेकिन अब हमने वो लगा लिया है। तो नेक्स्ट वीडियो आपको विद फर्निश्ड वाले मिलेगी। मैंने आपको बताया था कि किचन से लगा हुआ लिविंग रूम है। So you can see stairs से जैसे ही उतरते हैं तो ये लिविंग रूम है और ये नूक एरिया है किचन के पास जहाँ पे आप डाइनिंग रख सकते हैं। और ये है किचन और किचन से ही लगी हुई पेंट्री भी है। तो इस तरीके से है।
तो मैंने आपको किचन से लगा हुआ पेंट्री बताया था, तो ये जो आपको मेरे पीछे डोर दिख रहा है ये किचन से लगा हुआ पेंट्री है। क्योंकि अभी ये जो घर है हमारा ये कंस्ट्रक्शन मोड पे था तो मैं अभी आपको पूरी तरह से नहीं दिखा पाई हूँ। लाइक पेंट्री, बेसमेंट, गैराज भी मैंने ओपन करके नहीं दिखाया है, लेकिन आगे मैं डेफिनेटली दिखाऊंगी। और इस वीडियो को मैं यहीं पर करती हूँ एंड। अच्छा लगा हो तो लाइक करें एंड फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.